शहवाद मारकंडा में पूर्व राज्य मंद्री क्रिशन बेदी की मुख्या मंद्री के राजनितिक सचीव के पद पर नियुक्ति के बाद उनके समर्थकों में खुशी का माहूल है और सुबह से ही उनके घर पर बधाई देने वालों का तांता लगा हुआ है पत्रकारों से बाद चीत में क्रिशन बेदी ने बताया कि मुख्या मंद्री ने उनको सी एमो में जगां दे कर एक छोटे से कार्यकरता का मान बढ़ाया है जिसके लिए वह मुख्या मंद्री के रिणी है और अब वह मुख्या मंद्री के दिशा निर्देशन में काम करेंगे देखिए मुख्यमंत्री जी ने और संसन के लोगों ने मेरे जैसे कारे करता हूँ आज ये CMO की में टीम में मुझे सामिल करने का काम किया है मैं अपनी और से आरिंता पारटी की हमारी पूरी काई की और से मैं दिल की गहराईयों से अभार परकट करता हूँ और साथ ही मैं अपने नेतरत्व को ये विस्वात दिलाना चाहता हूँ कि मुख्यमंत्री जी की जो जो जनाय है जो सोच है जो विचार है पारदर्स्ता और इमानधारी को कारे करताओं के बीच में लेकर जाना अपरति की और सरकार की नितियों तक लोगों को अवगत कराना और ज्यादासे ज्यादा ही पर जय को मतना-पूर्पर जादाना वहत less नुकुछ श्वारी सिखें परन्तु जो भारेजनता पारिटी और जजबा गटबंदन की मनहुरलाजी के नेत्रतों में जो सरकार चल रही है वो एक अनुभव का एक समागम है यहुआ का ओने नत्री दुस्यन जी का एक लोगों में एक आस और विश्वास है और यह जो गटबंदन की सरकार है हराने की जनता की समस्याओं को समाधान करने का काम करी है देखिए मंत्री मंटल का गटन हो चुका है सबी बाते सेटल हो चुकी है और हार के मंथन को लेकर लगाता है बैठके चल रही है तो अब नहीं लगता आपको कि वो भीतर गाती जिनोंने पार्टी के साथ किसी ने किसी लेव पर्दों के वाजी की है या चुनाओ में हराने का काम के उन पर कारवाई होने चाहिए देखिए पिछले दिनों दिल्ली के अंदर कोर गुरूप की मीटिंग होई उसके बाद हमारे प्रदेश के परमुख लोगों की डूटे लगाई थी नपे नपे विधान सो अचेतरों में जाकर फीडबैक लेक रहा है जो लोग चुनाओ लड़े हैं जिन लोगों ने चुनाओ में काम किया है और जिन लोगों ने पार्टी संक्षण को बढ़ाने का काम के उन समय से फीडबैक हमने ले लिया और गुरूगराम की मीटिंग के अंदर सभी कारकरता ने वो पार्टी के साथ इन लोगों ने बीतर गात किया है या चुनाओ ने जर्बड की है उन लोगों को लिए पार्टी में को स्थान नहीं होना चाहिए अर्थप्रकाश के लिए कुरूग शेतर से कुलतार सिंग की रिपोर्ट ताज़ा अपडेट्स के लिए अर्थप्रकाश टीवी को सबस्क्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें